गिव मी अ लोग इनफ लिवर और प्लेस तो सेंद और आई विल मूव था आर्थ हलो दान वेलकम दोस्तों मेरी चनल पे आप काफिट से स्वाल मते हैं दोस्तों आज एक बहुत इंटरस्टिंग वीडियो लेकर आया हूँ जैसे कि आपने थमनिल में देखा होगा आज का वीडियो होने वाला है एस्यमेट्रिक अपॉर्चुनिटीज पे मैं जानना हूँ दो चीज़े हमेशा involved होती है एक होता है risk और एक होता है reward और हमारे दुनिया में most of the चीज़े ऐसी होती है जिसमें risk और reward equal होता है जिसे कहते है symmetric opportunity symmetric यानि की समान आप अगर देखेंगे तो आपके आज सपास जितने भी काम होते हर एक के अंदर risk involved होता है और उसके proportionately आपको reward भी मिलता है for example आप stock market में invest करते है stock market के अंदर risk है पर उसके साथ reward भी है और life में हर situation ऐसी होती है जिसमें risk और reward लगबग बरावर होता है यानि कि अगर आप वो action perform करते हैं तो जितना आपको reward मिलने के संभावना है उतना ही risk involved होता है opportunity को कहते है asymmetric opportunity asymmetric यानि कि जो समान नहीं है यानि कि वो opportunity जिसमें risk बहुत ही कम होता है और reward बहुत ही ज्यादा उसको कहते है asymmetric opportunities आप सोचते होंगे क्या वाकई में ये possible है जी हाँ दोस्तों ऐसी कुछ opportunities ऐसी कुछ actions होती है जिसको अगर आप perform करते हैं तो उसमें risk बहुत ही कम होता है और reward बहुत ही ज्यादा मिलता है और हम आज ऐसी ही कुछ asymmetric opportunities की बात करने वाले हैं दोस्तों आप मैंसे कई लोग नवल रविकांत को जानते होंगे नवल रविकांत founder है Angel Lisp नाम के एक VC fund के और वो एक Silicon Valley के entrepreneur है जिनोंने कई सारे startups found किये है कई सारे startups को बेचा है और वो Twitter पे, YouTube पे अपने learnings को, अपने wisdom को अपने podcast के थरू, अपने tweets के थरू, अपने posts के थरू share करते हैं तो हुआ यह दोस्तों कि एक दिन में Twitter को scroll कर रहा था और अचानक मैंने उनकी ये tweet देखी दोस्तों अगर आप इस tweet को ध्यान से देखोगे इसमें नवल रविकान 10 asymmetric opportunities को list down करते हैं और आज हम इनी 10 asymmetric opportunities को थोड़ा brief में डिसकस करेंगे So let's start The first one is called invest in startups नवल रविकान खुद भी एक angel investor है और वो recommend करते हैं कि अगर आपके पास money है अगर आपके पास पहले से थोड़ा पैसा है तो आपको startups में invest करना चाहिए क्यों startups में? क्योंकि अगर आप stock market में invest करते हैं पैसा तो जैसे में आपको बताया कि stock market में investing एक symmetric opportunity है उसमें risk और reward equal है लेकिन अगर आप startups में invest करते हैं तो वहाँ पे ये एक asymmetric opportunity बन जाता है क्यों? क्योंकि अगर एक company just start हुई है और अगर आप उसमें थोड़ा पैसा डालते है और अगर वो company बहुत grow कर जाती है with a span of 5 to 10 years आपको at least 5,000, 10,000 times return में बिलेगा जो आपका initial investment था उसके उपर और इसी tendency को use करके कई VCs होते हैं, कई angel investors होते हैं जो बहुत ही wealth कमाते हैं तो investing in startup is one of the best asymmetric opportunity the next is called start a company दोस्तो ये भी बहुत interesting है अगर आपको लगता है कि आपके अंदर entrepreneurial capabilities है और आप एक company start कर सकते हैं तो आपको ज़रूर start कर रही चाहिए क्यों क्योंकि company start करने में भी यह होता है आपका initial investment बहुत ही कम होता है लेकिन अगर आप company को सही तरह से operate कर पाएंगे अगर उसको सही तरह से build कर पाएंगे तो उस company का जो return होता है वो बहुत ही increased होता है compared to आपके initial investment के and this is the golden era of entrepreneurship if you can't succeed now you cannot succeed ever the third one is called create a book, video or podcast this is an obvious one दोस्तों अगर आज की जमाने में आपके पास कोई idea है आपके पास कोई central theme है आपके पास कुछ knowledge है और उसके आपके पास कोई book नहीं है कोई podcast नहीं है कोई youtube channel नहीं है तो आप बहुत ही बड़ी opportunity miss कर रहे है क्योंकि आज का जमाना social media का जमाना है आज का जमाना permission less leverage का जमाना है और अगर इसमें आपके जो domain knowledge है उसके specific आपकोई e-book लिखते है या फिर कोई podcast शुरू करते है या फिर कोई youtube channel शुरू करके अपना अग्नान देते है तो this is also an asymmetric opportunity वाई? क्योंकि जो initial cost होता है आपका इन चीज को start करने में इन चीजों को बनाने में वो minimum होता है लेकिन अगर आप इसमें succeed होते हैं तो job कर return होता है वो बहुत disproportionate होता है अगर आपने किताब लिख दी और अगर वो best seller बन गई तो you can earn for the rest of your life sitting on your couch आपको एक वीडियो बनाने में 15 minute लगते हैं लेकिन उस 15 minute के वीडियो को अगर आप YouTube पे upload करते हैं और उसको 1000 लोग देते हैं तो आपका 15,000 minutes का view time बढ़ जाता है Do you see the difference here? आपको जो initial investment है वीडियो बनाने में आपके time के form में वो बहुत ही minimum है लेकिन उसका जो increased returns मिलता है आपको वो बहुत इस प्रपोर्शनेट है इसलिए आजकल के जमाने में if you have a domain knowledge of any sub-topic you should definitely write a book और start a podcast और start a YouTube channel around that domain The next one is called create a software product दोस्तों नवल इसमें software brackets में लिखते हैं अब जानते हैं क्यों? क्योंकि product development बहुत ही complicated process है अगर आप मेंसे किसी ने product development में काम किया है तो आप जानते हैं there are thousand things involved in developing a product लेकिन अगर आप software product बनाते हैं तो उसमें leverage बहुत ही ज्यादा होता है और उसमें जो building का process होता है वो relatively easy होता है compared to किसी physical product को बनाने के किसी hardware product को बनाने के लिए इसलिए नवल कहते है create a software product दोस्तों अगर आप ध्यान से सोचेंगे तो ये YouTube भी एक software product था Facebook एक software product था Instagram एक software product था Twitter एक software product था आज जितने भी बड़ी tech companies है वो सब स्टार्ट हुई थी एक software product के रूप में अगर आपके पास में ऐसा कोई idea है कि जिसको अलगता है कि इसको मैं अगर web application के form में बना सकता हूँ और को मैं host कर सकता हूँ then definitely do it because the building cost is one time but if you can get enough number of users using that product then you are up for a ride तो फिफ्ट वन इसकोड़ गो अन मेनी first dates दोस्तो नवल इसमें बहुत ही है डेटिंग में क्या होता है आप किसी unknown इंसान से पहली बार मिलते हैं एक coffee date पर या फिर एक lunch date पर या फिर एक dinner date पर और आप उनको पहली बार जानने के गोशिश करते हैं और first date में ही decide करते हैं कि क्या आप उसके साथ relationship maintain करना चाहते हैं इसलिए हमेशा जो first date होती है वो बहुत important होती है क्यों क्योंकि first date में आपको आपकी पहली impression दिखानी है आपको जो सामने वाला partner है उनको judge करना है कि क्या ये मेरे लिए सही है और अगर आपको लगता है कि ये मेरे लिए सही नहीं है तो आप उसी वक्त उस chapter को close कर सकते है और उस बात को आगे बढ़ाने से रोक सकते है और नवल कहते है go on many first dates why? because अगर आप अपना partner ढून रहे है अगर आप लगता है कि आपकी शादी की उमर हो गई है और आपको एक stable relationship में रहना है तो अगर आप अपना partner ढून रहे है तो अगर आप बहुत सारी first dates पे जाएंगे तो आपका जो wedding process है जो आपका scrutiny process है वो बहुत ही fast हो जाएगा और आप quickly ढून पाएंगे दोस्तों इंडिया पर तो मैं जानता हूँ कि cocktail parties का culture इतना नहीं developed किया है लेकिन west में ये advice बहुत impractical है क्यों कि cocktail parties में क्या होता है अगर आपको किसी ने अपनी cocktail party में बुलाया है तो वहाँ उनके सारे दोस्त होंगे So that is a good opportunity to network और specially अगर आप एक entrepreneur है तो आपके में networking बहुत important है आपको कई लोगों को जानना बहुत important है That is why it is said go to a cocktail party If you go to a cocktail party you will meet new people अगर आप किसी party में जाते है तो आप लोगों को मिलेंगे उनसे introduce करेंगे अपने आपको और ऐसे ही आपका जो network है वो बढ़ता जाएगा और शायद उस party में आपको कोई ऐसा बंदा मिल जाएगा जो आपके business को next level ले जाने के लिए बहुत ही helpful हो The seventh one is an interesting one नवल कहते है read a lindy book दोस्तो नसीम तलेब ने ये effect को बहुत popularize किया है अपने book the skin in the game में list करके दोस्तो क्या होता है lindy effect अगर कोई चीज अपने time frame के relative में नहीं लखी गई है तो वो चीज बहुत long lasting होगी If a commodity is not relative to the time period that it exists in it can last for a long time इसका simple meaning ये है अगर कोई book जब वो book release हुई है सिर्फ उसी time frame के related लिखी गई हो अगर उसके references सिर्फ उसी time frame में fit बैठते हो तो वो book लबी नहीं चलेगी क्योंकि हमारा world evolve होता जाता है हमारा world change होता जाता है और अगर आप किसी ऐसी book को पढ़ेंगे जो सिर्फ आज के जमाने में ही relevant होगी तो वो book लंबे नहीं चलने वाली वो book आपके लिए भी बहुत beneficial नहीं होगी On the contrary अगर आप कोई ऐसी book पढ़ेंगे जो सालों से चलती आ रही है तो यह एक इंडिकेशन है कि वो एक लिंडी बोग है क्योंकि उसने बहुत सारे जनरेशन को पास किया है आप तक महुंचने के लिए और अगर वो आज भी इतनी फेमस है तो आपको उसको जरूर पढ़ना चाहिए अगर आपक इए आपको ऑड़ना चाहते है तो यह बीगन विडिए उरीजिन पीसिस विकास इस इन आपर 200 पिसे बारेशन के लावा बाटेंगे इसलिए आपको उस्मिट्स पास्मिट्स आपको जाए लिंडिए हिंग के आपको जिए परदेंगे तो first is thinking grow rich, the other one is how to win friends and influence people the third one is as a man thinketh ये सारी books near about 100 years old है और at least 80-90 years old है और ये generation per generation पड़ी जाती है क्योंकि इनमें जो principles लिस्ट की गए है इनमें जो concepts लिस्ट की गए है वो eternal है तो आपको हमेशा ऐसी book पसंद करनी चाहिए जिसके जो concepts है, जिसके जो teachings है वो eternal हो दोस्तो, this eighth one is called move to a big city अब सोचते होंगे कि Mumbai, Bangalore, Delhi, Chennai, Kolkata ये सारे metropolitan cities में इतनी भीर क्यों होती है The reason is, the opportunities in these cities is very huge हम देखते होंगे कि अगर जैसे ही कोई company बड़ी होती है वो in cities में से कोई एक city में अपना headquarter बनाती है Why? Because big city implies big opportunities, big opportunities implies big growth इसलिए moving to a big city is also an asymmetric opportunity The ninth is called buy bitcoin Nawal Tarekaan is a crypto geek वो कहते हैं कि buying a bitcoin is also an asymmetric opportunity The price of bitcoin right now is manageable and it is surely going to rise in the future जैसे crypto की acceptance ही बढ़ती है, bitcoin का जो price है वो और जादा बढ़ेगा और हमने पिछले साल, पिछले कुछ years में देखा है कि bitcoin कैसे continually grow करता जाता है जैसे crypto की acceptance बढ़ दी जाती है So buying a bitcoin right now is also an asymmetric opportunity The last one is called tweet क्योंकि Nawal Tarekaan ने ये tweet था वो ट्वीटर पे डाला था इसलिए उन्हों लिखा दा tweet But I will generalize it to for any social media platform, post दोस्तों अगर आपके पास किसी domain का knowledge है और उसके अगर आपको content create करना आता है Then you should definitely post content on social media Posting content on social media is also an asymmetric opportunity जिदना time आपको एक post create करना में जाता है जिदना time आपको एक photo create करना में जाता है से कई ज़्यादा return आपको मिलेगा अगर वो post viral हो जादी है अगर वो post बहुत share हो जादी है इसलिए never underestimate the power of social media and keep creating content, keep creating interesting things and post them on social media This is also a big asymmetric opportunity हम लोगों ने देखा है कई influencers, कई personalities ऐसी है जो सिर्फ social media के थूँ उभर कर आई है social media पे उन्होंने अपने songs पोस्ट किये अपने talent पोस्ट किये अपने videos पोस्ट किये और उसी के थूँ वो आज बहुत ही successful हो गया है तो दोस्तों that's it these are the 10 asymmetric opportunities अगर आपको लगता है कि ऐसी भी कोई asymmetric opportunity है जो ये list में नहीं है तो वो आप comment box में लिक सकते है जिस बंदे की सबसे interesting asymmetric opportunity होगी उस comment को मैं pin कर दूँँगा top पे और अगर आपको कोई suggestion है कि इसके सिवाम मुझे और कौन सी topic पर वीडियो बनाना है तो वो भी आप comment box में लिक सकते हैं मैं ट्राय करूंगा कि उस topic पर भी आपको information देबाऊ दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो like का बटन ज़रूर हिट कर देना इससे मेरा उत्सा बढ़ेगा और तो अगर आप मेरे इसे चुणना चाहते हैं तो मेरे social media profiles मेरे आप इस्टाउट कर दिये हैं आप मेरे इसे correct हो सकते हैं ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिलूँगा आपस अगले वीडियो में तब तक के लिए बाबाई